है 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 नमस्कार मेरा नाम आसीज है और इस वीडियो में लिकना हूँ आपके लिए इस प्रेंग क्लैम जिनका उपयोग पीछे जो बैकड्रॉप आपको दिख रही है उसको फिट करने की काम आते हैं ताकि जो पीछे जो सिकोडन रहती है वो खतम हो जाए क्लैम उनको हम पर देखते हैं और बताते हैं कि यह प्रोड़क्ट कैसा है यहां पर देख सकते हैं कि यह हमार प्रोड़क्ट है और यहां पर देखिए इसमें कि आपको यहां पर चीजे लिखी हुई है बैक ट्रॉप यहां पर आइटम टाइप लिखा हुआ है और यहां पर कोई खास जानगाली बाहर अब लिखी नहीं होती है तो चलिए सब्सक्राइब पहले हम इनको करते हैं अनबॉक्स फिर इसके बाद आपको दिखा र आप यहां पर देखें कि बाहर से ही आपको यह फंट आप देख सकते हैं कि यह हैं हमारे क्लैम तो इनको आप देखें तो काफी मजबूत हैं इनको दबाने में काफी मजबूत हैं और बीच में आपको जो राट रहेगा वह असानी से आ जाना है तो चलिए हम इनको निकाल और यह मैंने एमाजॉन से मगाय हुए है जैसा आपने देखा है तो यह फंस आप देख सकते हैं कि यह हमारे बैकड्रॉप जिनका उपयोग हम बैकड्रॉप को खीचने के काम में लाते हैं उसको फिक्स कर देते हैं तो उसमें जो सिकुडान होती है वो खतम हो जाती है और हमारे वीडियो में जो बैकड्राउंड है वो बिदम इस परश्ट और दम क्लिर दिखाई देता है अगदम प्लेन दिखाई तो उसके लिए यह बहुत महिद्पूर्ण है और भी धेर सारे काम में आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे की कप्ड़ी टांगने के लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन प्लिप कार्ट का प्राइस पोड़ा ज्यादा रहता है आप जहां पर चेक कर लेंडिंग मैंने लिंक इसका डाल दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहां से आप जाके देख सकते हैं यहां पर भी आपको सस्ता उपलब्द हो जाए लेकिन क्वाल्टी आपको यही ही रखनी है सेम प्रोड़क्ट ही खरी दियेगा क्योंकि इसमें क्वाल्टी बहुत अच्छी है जब मैंने देखा था तो पहले इसका कहीं पर कोई रिव्यू उपलब्द नहीं है कोई फी वीडियो यूट्यूब में उपलब्द नहीं है इसलिए मुझे इसकी क्वाल्टी के बारे में सक्था मुझे ऐसा लग रहा था कहीं ऐसा नहों कि इनकी प्लास्टिक काफी अगर तो थे बहुत मचबूत है और अगर आप उपने उउगली को इस तरीके सी फंसा देते हैं और थोड़े देठ कर आप पर दखेंगे कि इसके जो जकते हैं वो आपके उपन नहीं नहीं कि ईसके जो दाट कह सकते हैं तो उनके आप यहां पर देख लेजिए कि ये इस तरह के जो इसके दाथ जैसे हैं वो एकदम फिट हो गए हैं पीछे भी और आगे भी तो अच्छा खासा प्रेसर पड़ता है यानि कि किसी चीज को अगर आप इसको लगा देंगे किसी चीज को पकड़ देगा तो छूटने वाला नहीं है किसी भी हाल में तो यह इसकी खाज चाहिए कि इसके पशाद आप यहां पर देखें कि यहां पर एक बोल्ट का इसको कसा हुआ है तो यह कोई दिक्कत नहीं है और इनको कभी टूटना फूटना नहीं है काफी लाग लाश्टिंग प्रोड़क्ट है और क्वाल्टी पी बहुत अक्षी है यह तो इस तरह की सन का काम हो जाने वाला है और बहुत ही बढ़िया प्रोड़क्ट है आप इसको बिल्कुल पर्चेज कर सकते हैं अगर आपको अवश्यक्ता है आपके साथ में भी मेरी जैसे समझ से हैं जैसे कि बैक्ट्रॉप में सिकुडन बनी रहती है क्योंकि अभी ये मिर सब्सक्राइब कर दोफिए में अब आप यहां पर देखें कि मेरे जो बैक्ट्रॉप यो एकदम तना हुए दिखाए दे रहा है और बीच में किसी तरह के स्क्यूच दिखाई और आप हलके से दिखाई देते हैं पहले मैं एसको आप ता था इसलिए दिख रहे हैं और यह और यहां पर आप देखिए कि इस तरीके का आपको देखने को मिल रहा हुगा तो यह एकदम फेट हो गया है और अब एक बढ़िया वीडियो देखने को मिलेगा और यह जो स्टेंड है जिसमें मैंने बैक डॉप को टांगा हुआ है यह भी मैंने अमजों से खरीदा था यह इस तरह का रहता है पूरा फेक्स हो जाता है इसको बढ़ा भी कर सकते हैं एक रोड उपर का भी बचा हुआ रखा है इसको और ज्यादा चोड़ा किया जा सकता है तो इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रेप्शन डाल दूँगा बैक डॉप का भी लिंक आपको नीचे उ सकते हैं आपको तुरंत ही जब आप मिलेगा मेरा मनना है यह अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी देख पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फ्रंट से हमारे फेस्बुक पेज को फॉलो करना ना भूले हम कोई भी झाल झाल